हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में किस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं उसका आइडिया आपको थोड़ी देर बाद लग जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको NIFTY का चार्ट दिखाना चाहूँगा और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने NIFTY के 15 मिनट के टाइम फ्रेम को लिया है। तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, इस पर्टिकुलर लेवल के बाद यहाँ पे हमें अच्छा खासा BREAKOUT देखने को मिला है और ये BREAKOUT आपका छोटा मोटा BREAKOUT नहीं है। ये BREAKOUT कहाँ से IDENTIFY हुआ है, 15,900 के लेवल से। ये BREAKOUT को आप क्लियर कट IDENTIFY कर सकते हैं और इसके बाद प्राइस आपका ऑल the way ऊपर गया है, यानी with in one to two days में ये आपका 15,900 से लेके आपका 16,400 के लेवल तक गया है। यानी ये जो BREAKOUT दिखाया है NIFTY में लगभग 500 पॉइंट का BREAKOUT दिखाया है, इनफैक्ट उससे ज़्यादा का ही BREAKOUT दिखाया है यहाँ पे। तो क्या कोई स्ट्रेटजी है, क्या कोई मेथड है, क्या कोई तरीका है जिसके जरिए हम इस BREAKOUT के लिए पहले से तैयारी कर सकते हैं, पहले से प्रिपेयर रह सकते हैं और पहले से इसको IDENTIFY कर सकते हैं। जी हाँ, आज मैं आपको इस वीडियो में यही स्ट्रेटजी बताने जा रहा हूँ, यही तरीका बताने जा रहा हूँ कि इस तरह का जो BREAKOUT हमें देखने को मिलता है, इस BREAKOUT के लिए हम कैसे पहले से तैयारी कर सकते हैं, पहले से प्रिपेयर कर सकते हैं और इसको पहले से IDENTIFY कर सकते हैं। और यहाँ पे जो ये 500 पॉइंट का मूव दिखाया है, क्या इसमें से हम 200 से 300 पॉइंट का प्रॉफिट बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं? अगर हम बना सकते हैं तभी ये जो BREAKOUT वो मेरे लिए फ़ायदेमंद है, अदरवाइज हम इसको IDENTIFY करके भी कोई फ़ायदा हमें नहीं होने वाला है। तो इसको हम कैसे IDENTIFY करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीटली और सिंपल तरीके से एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। यानी मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि सपोर्ट लेवल के पास, और ये सपोर्ट लेवल आपका वन ईयर का लोएस्ट पॉइंट हो सकता है या फिर सिक्स मंथ का भी लोएस्ट पॉइंट हो सकता है। जो भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल हो, चाहे वो किसी भी बेसिस बनाओ, अगर उस सपोर्ट लेवल के आसपास एक पार्टिकुलर पैटर्न का फॉर्मेशन होता है तो वहाँ पे हमें BREAKOUT के लिए पहले से तैयारी कर लेना और हमें ये भी पता चल जाएगा कि किस पार्टिकुलर लेवल के बाद हमें BREAKOUT देखने को मिलेगा। तो इस तरह के BREAKOUT को आप EARLY IDENTIFY करके उसका आप बेनिफिट उठा सकते हो और यही तरीका है जिससे आप मार्केट में दूसरे से अलग होके प्रॉफिट बना सकते हो। तो चलिए देखते हैं इसको हम कैसे IDENTIFY कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आ रहे हैं और अब मैं आपको यहाँ पे पैटर्न दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए हमने पहले से ड्राइंग कर रखा है, इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन इस पैटर्न का नाम क्या, अगर आप इस पैटर्न का नाम जानना चाह रहे हैं तो इस पैटर्न का नाम है आपका, शेप से ही आप आइडिया निकाल सकते हैं थोड़ा बहुत, डायमंड पैटर्न, क्योंकि इसका जो शेप है वो डायमंड जैसा थोड़ा बहुत आपको मिलता जुलता दिखेगा, इसलिए इसका नाम है डायमंड पैटर्न, या फिर इसको आप चाहो तो मैजिकल पैटर्न भी बोल सकते हो, जिसके जरिए हम BREAKOUT को IDENTIFY कर सकते हैं। ये आपको एक तरीके से मैजिक लगेगा जिसके जरिए हम BREAKOUT या फिर रिवर्सल कुछ भी बोल सकते हो, उसको हम EARLY IDENTIFY कर सकते हैं।
अब यहाँ पे देखिए, इस पैटर्न को सबसे पहले समझने की जरूरत है। इस पैटर्न में होता क्या है, तो सबसे पहले यहाँ पे होता क्या है, प्राइस का ब्रॉडनिंग होता है, यानी जो आपका प्राइस एक पैटर्न में मूव करता है वो पैटर्न धीरे धीरे चौड़ा होते जाता है। अब यहाँ पे देखिए पैटर्न का जो विथ है वो कम है, यहाँ पे धीरे धीरे विथ ज़्यादा हो रहा है। उसके बाद क्या होगा, सेकेंड पार्ट में इसका उल्टा होगा, यानी पैटर्न का जो विथ है वो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट होगा, यानी छोटा होता चला जाएगा। तो पहले हमें ये चीज़ IDENTIFY करना है। ये चीज़ क्लियर हो गया, इसको मैं क्लियर कर देना चाहूँगा। उसके बाद दूसरा चीज़ आपको क्या IDENTIFY करना है, दूसरा चीज़ यहाँ पे आपको हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन होना चाहिए और नीचे में आपको लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन होना चाहिए। देखिए नीचे में आपका लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा और ऊपर में आपका हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा और ये आपको फर्स्ट हाफ में होना चाहिए। उसके बाद सेकेंड हाफ में क्या होगा, इसका अपोजिट, यहाँ पे हायर हाई हो रहा, तो यहाँ पे क्या होगा, आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन होगा और जहां पे लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा था वहां पे क्या होगा, हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन आपको होता हुआ दिखेगा। तो दो चीजें, सबसे पहले हाफ में हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन होना चाहिए, दूसरे हाफ में लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन होना चाहिए। फर्स्ट हाफ में अगर हम बॉटम की बात करें तो लोअर लो से कहाँ पे होना चाहिए, हायर लो से जाना चाहिए। यानी ये दो चीज़ हमें IDENTIFY करना और ये दो चीज़ अगर हम इसके लोएस्ट पॉइंट और हाईएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हैं तो ये हमें डायमंड शेप जैसा दिखता है थोड़ा बहुत, तो इसलिए हम इसको डायमंड पैटर्न बोलते हैं। बस यही एक सिंपल चीज़ है, इसी के बेसिस पे हम यहाँ पे BREAKOUT IDENTIFY कर सकते हैं। अब कैसे कर सकते हैं, अब देखिए क्या मेरा ये एक ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ कर दिया काफी हद तक। अब देखिए इस पार्टिकुलर लाइन को जैसे ही प्राइस ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, यानी क्लोजिंग जैसे ही इसके ऊपर हमें मिलेगा, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ जाना स्टार्ट कर देंगे, यानी हम बाई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए कौन सा कैंडल BREAKOUT दिया, ये कैंडल आपका यहाँ पे क्या दिया है, BREAKOUT दिया, यानी इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकला है, यानी ये जो शेप बना है उसमें जो ये लाइन है इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकला है। और उसके बाद तो ये लेवल अगला कैंडल भी यहीं पे ओपन हुआ, तो ये लेवल मेरा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट बन जाएगा। यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री करेंगे और यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाएंगे। तो जो हम नेक्स्ट आई से BREAKOUT को कहाँ पे IDENTIFY कर रहे थे, 15,900 लेवल पर IDENTIFY कर रहे थे, लेकिन ये जो पैटर्न हमने यूज़ किया, ये जो स्ट्रेटजी, ये जो टेक्निक हमने यूज़ किया, उसके बेसिस पे BREAKOUT को हमने उससे और पहले IDENTIFY कर लिया और हमने उससे पहले एंट्री कर लिया, यानी जहाँ पे जनरल लोग एंट्री करते हैं उससे पहले यहाँ पे हमने एंट्री कर लिया। और इससे क्या फ़ायदा हुआ, मेरा जो स्टॉप लॉस है वो भी काफ़ी कम रहा।
अब यहाँ पे देखिए ये मेरा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। अब स्टॉप लॉस क्या होगा? स्टॉप लॉस ये जो पैटर्न स्टार्ट हुआ है, जो अपसाइड मोमेंटम स्टार्ट हुआ है, उसका जो लोएस्ट पॉइंट होगा उसको हम एज ए स्टॉप लॉस रखेंगे, यानी ये पॉइंट या फिर चाहो तो ये पॉइंट, दोनों में से कोई एक भी आप स्टॉप लॉस के रूप में रख सकते हो। यानी तो और सिंपल चाहते हो तो उसका जो बॉटम लाइन है डायमंड पैटर्न का, इसको आप एज ए स्टॉप लॉस के रूप में रख सकते हो। स्टॉप लॉस का तरीका मैंने दो तीन बता दिया, सबसे सिंपल तरीका है कि आप इस लाइन को एज ए स्टॉप लॉस के रूप में रख लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन यहाँ पे आपको एक और चीज़ ध्यान देना है, ये जो पैटर्न बन रहा है ये पैटर्न कहाँ पे फॉर्मेशन होना चाहिए? ये पैटर्न आपका सपोर्ट लेवल के पास फॉर्मेशन होना चाहिए और जितना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल होगा उतना एक्यूरेसी इसका और ज़्यादा इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। अगर ये आपका ईयर लो के पास बनता है, ईयर लो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करता है, वहाँ पे बनता है, तो इसका एक्यूरेसी लेवल आप लगभग 95% रख सकते हो। वैसे जितना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल होगा उतना ज़्यादा ये आपका एक्यूरेट साबित होगा और ये बहुत कम रेयर केस में ही ये गलत होता है, क्योंकि इसके बेसिस पे जो हमें BREAKOUT मिलता है वो काफ़ी शार्प BREAKOUT होता है, बहुत कम समय में अच्छा खासा टारगेट प्राइस को ये हिट करता है। तो एक चीज़ ध्यान रखना, बस ये सपोर्ट लेवल के पास होना चाहिए और जितना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है उतना ही इसका एक्यूरेसी लेवल होगा। ये चीज़ मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। अब यहाँ पे हम टारगेट प्राइस कैसे फाइंड करेंगे? हमने एंट्री और स्टॉप लॉस तो डिसाइड कर लिया। अब देखिए इसके हाईएस्ट पॉइंट, ये जो पैटर्न बना है इसके हाईएस्ट पॉइंट और लोएस्ट पॉइंट के बीच में जो भी डिफरेंस है या जितना भी पॉइंट का डिफरेंस है वो मेरा क्या बनेगा, वो मेरा यहाँ पे टारगेट प्राइस बनेगा। यानी अगर हम डिफरेंस की बात करें तो लगभग आपका 350 पॉइंट का डिफरेंस है। तो यहाँ पे जो हम टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे, जहाँ पे हमने एंट्री लिया, यहाँ से 350 पॉइंट के टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे, वो भी किसमें, 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। मतलब यहाँ पे हम ज़बरदस्त टारगेट प्राइस के लिए जा रहे हैं, साढ़े तीन सौ पॉइंट के टारगेट प्राइस के लिए जा रहे हैं और साढ़े तीन सौ पॉइंट का टारगेट प्राइस बहुत होता है अगर हम NIFTY की बात करें, चाहे आप फ्यूचर्स में ट्रेड करते हो या फिर ऑप्शंस में ट्रेड करते हो। यहाँ पे आपको ये प्रॉफिट इंट्राडे में भी आ सकता है, बीटीएसटी में भी आ सकता है, या फिर एक हफ्ते का भी टाइम लग सकता है। तो जनरली एक हफ्ते का टाइम लेके चलिए, यानी जो वीकली बेसिस पे ट्रेड करते हैं उनके लिए ये परफेक्ट स्ट्रेटजी है, चाहे आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हो या फ्यूचर्स में ट्रेड करते हो, इसके बेसिस पे आप ज़बरदस्त फायदा उठा सकते हो। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना, अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं इस पार्टिकुलर लेवल पे आपको 15,800 के कॉल ऑप्शंस को आपको यहाँ पे बाइंग करना प्रेफर कर लेना है। उसके बाद प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जाना स्टार्ट हुआ। ये फॉर्मेशन कब बना, ये फॉर्मेशन बना आपको सिक्सटीन ऑफ डेट को, 17 को प्राइस आपका अपसाइड जाना स्टार्ट हो गया और 17 का क्लोजिंग कहाँ पे दिया आपका 16,300 के आसपास दिया। फिर आपको 18 को लगभग ये आपका 16,400 के लेवल को टच किया, इनफैक्ट इससे ऊपर भी गया है। तो अगर हम इस पार्टिकुलर लेवल से बात करें, हम देख लेते हैं कि प्राइस आपका और ऊपर कहाँ तक गया, 16,400 के लेवल तक ही गया।
यानी अगर हम इस पार्टिकुलर लेवल से बात करें तो मुझे 500 पॉइंट से ज़्यादा का प्रॉफिट यहाँ पे आसानी से मिलता हुआ दिखा है। और अगर हम इस पैटर्न को यूज करें, इस स्ट्रेटजी को यूज करें, तो यहाँ पे हम मैक्सिमम प्रॉफिट के लिए जा सकते हैं। यानी इस 500 पॉइंट में से हम कितना निकाल सकते हैं, साढ़े तीन सौ पॉइंट। यानी मुझे जो प्रॉफिट बुक करना है इसी लेवल पे प्रॉफिट बुक करना है, यानी इस 500 पॉइंट में से हम 350 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से निकाल लिए, जो कि बहुत बड़ा प्रॉफिट होता, वो भी कितने दिनों में, बस टू डेज में। दो दिन में साढ़े तीन सौ पॉइंट का प्रॉफिट हमने यहाँ से आसानी से निकाल लिया इस डायमंड पैटर्न को यूज करते हुए। और इस तरह का पैटर्न आपको बहुत कम देखने को मिलेगा, इस पे बहुत कम लोग वीडियो बनाते हैं क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन बहुत कम लोग शेयर करना चाहते हैं। और इस तरह का BREAKOUT जनरली हमें काफ़ी सस्टेनेबल और भरोसेमंद BREAKOUT होता है, जिसका एक्यूरेसी लेवल बहुत ज़्यादा हाई होता है। तो ये पैटर्न समझ लिया। अब यहाँ पे आपको बहुत सारे एग्जाम्पल बता रहा हूँ ताकि डिफरेंट टाइम फ्रेम में ये सिचुएशन आपको समझ में आ जाए। तो यहाँ पे हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम NIFTY के वापस से 15 मिनट के टाइम फ्रेम में ही आ रहे हैं। अब यहाँ पे एक और पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है। अब यहाँ पे कहाँ पे हो रहा है, ये आपका लगभग 15,200 के लेवल के आसपास हो रहा है। और अगर हम NIFTY की बात करें, ये आपका लगभग 12 मंथ का लोएस्ट पॉइंट यानी ईयर लो के करीब का पॉइंट है। और ईयर लो के करीब बना है तो मतलब ये जो सपोर्ट लेवल के पास बना है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, इसलिए इसका एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा। तो यहाँ पे भी क्या हुआ है, ऊपर में आपका हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है, नीचे में लोअर लो, और उसके बाद यहाँ से वापस उल्टा हो गया, ये आपका हायर लो में कन्वर्ट हो गया और ये आपका लोअर हाई में कन्वर्ट हो गया और ये आपका डायमंड शेप का फॉर्मेशन कर रहा है। अब देखिए यहाँ पे हम एंट्री कहाँ पे लेंगे, इसके ऊपर क्लोजिंग देगा। अगला क्या हुआ, यहाँ पे जबरदस्त मार्केट गैप अप ओपन हुआ है। अब इसमें सबसे बड़ी खासियत क्या है, अगर गैप अप ओपन भी होता है फिर भी ये स्ट्रेटजी वहाँ पे अप्लीकेबल है, उसके बाद भी हमें BREAKOUT देखने को मिलेगा। बहुत सारा स्ट्रेटजी क्या होता है, गैप अप ओपन होने के बाद वो आपका नल एंड वॉइड हो जाता है, वहाँ पे कोई काम नहीं रहता। लेकिन ये गैप अप ओपन होने के बाद भी ये स्ट्रेटजी वैलिड रहता है, उसके बाद भी आपको ये अच्छा खासा प्रॉफिट देता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए ये पैटर्न बनाया, अब ये क्या बोला, ईयर लो के पास बना है, तो यहाँ पे आपको मौका ही नहीं दिया है कि आप सही जगह पे एंट्री ले सको। डायरेक्ट आपका क्या हुआ, गैप अप ओपन हुआ है ये पैटर्न के बेसिस पे। उसके बाद हम इसी प्राइस पे हम एंट्री लेंगे तो ये मेरा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। और अगर हम यहाँ पे लेवल्स की बात करें तो लगभग आपका 15,450 करीब यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। अब यहाँ पे मुझे प्रॉफिट कितना चाहिए, लगभग आपका 200 पॉइंट का प्रॉफिट चाहिए, क्योंकि जो टारगेट प्राइस होगा मेरा वो 200 पॉइंट के करीब का मेरा टारगेट प्राइस है। और यहाँ पे आपको एक और चीज़ चेक कर लेना है, एसएल जो बनेगा आपका इस लोएस्ट पॉइंट पे बनेगा। तो अगर आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपके फेवर कर रहा है, यानी आप इतना रिस्क ले सकते हो, तो आप यहाँ पे ट्रेड लीजिए, अदरवाइज आप ट्रेड मत लीजिए, क्योंकि स्टॉप लॉस भी लगभग आपका इसी 200 पॉइंट का बन जाएगा, यानी 200 पॉइंट का स्टॉप लॉस हो जाएगा और 200 पॉइंट का टारगेट प्राइस। अगर आपके फेवर में ये रिस्क रिवॉर्ड है, अगर आप इतना रिस्क लेने को तैयार है तो आप ये ट्रेड ले सकते हो, अदरवाइज छोड़ सकते हो। मैंने आ-, आपको हर एक स्ट्रेटजी में बताया कि लास्ट में आपको क्या चेक करना है।
रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अगर ये आपके फेवर में रहता है, कोई भी स्ट्रेटजी यूज करो चाहे कितना भी एक्यूरेट क्यों ना, ये अगर आपके फेवर में रहता है तभी आप ट्रेड लो, अगर फेवर में नहीं रहता है तो आप ट्रेड छोड़ सकते हो। तो यहाँ पे जो रिस्की ट्रेडर है जो 200 पॉइंट के प्रॉफिट के लिए 200 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखने को तैयार है, वो यहाँ पे जा सकते हैं। उसके बाद क्या हुआ, ये क्लोजिंग बेसिस पे हुआ, अगले दिन मार्केट गैप ओपन हुआ। इसके बाद अगर हम 200 पॉइंट के टारगेट के लिए जाते हैं तो अगले दिन ही यानी ये आपको इंट्राडे में ही प्रॉफिट दे दिया था। देखिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था, उसके बाद ये इंट्राडे में ही आपको 200 पॉइंट का प्रॉफिट दे दिया और हमें यहाँ पे 200 पॉइंट का ही प्रॉफिट चाहिए था। उसके बाद मार्केट और ऊपर गया, उससे मतलब नहीं है, हमें 200 पॉइंट का प्रॉफिट लेना और यहाँ से निकल जाना है। तो सेम पैटर्न को हमने IDENTIFY किया येलो के करीब, तो यहाँ पे हमें इंट्राडे में 200 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख गया। यहाँ पे हम और एग्जाम्पल आपको बताते हैं। अब यहाँ पे आते हैं बैंक NIFTY पे। देखिए बैंक NIFTY के हम 30 मिनट के टाइम फ्रेम में आ रहे हैं। यहाँ पे भी परफेक्ट आपका डायमंड पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है। ऊपर में क्या है आपका हायर हाई पैटर्न है, नीचे में आपका लोअर लो पैटर्न है। लोअर लो कन्वर्ट हो गया है हायर लो में और हायर हाई कन्वर्ट हो गया लोअर हाई में। और उसके बाद देखिए हमें एंट्री कहाँ पे लेना है, ये कैंडल यहाँ पे BREAKOUT दिया, यानी ये पार्टिकुलर पॉइंट मेरा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। एसएल की बात करें तो इस लाइन को आप यहाँ पे एसएल के रूप में रख सकते हैं, या नहीं तो ये जो पैटर्न है उसका लोएस्ट पॉइंट ये आपका एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। उसके बाद टारगेट प्राइस की बात करें तो यहाँ पे लगभग आपका 1000 पॉइंट का टारगेट प्राइस होगा बैंक NIFTY के 30 मिनट के टाइम फ्रेम में। और यहाँ पे पैटर्न का फॉर्मेशन कब हुआ, पैटर्न का फॉर्मेशन कंप्लीट हुआ लगभग आपका सिक्सटीन्थ ऑफ डेट को क्लोजिंग के टाइम। तो यहाँ पे हम जो एंट्री लेंगे वो लगभग 16 के क्लोजिंग के टाइम में एंट्री लेंगे। और 17 की बात करें तो 17 और 18 दो दिन में ही हमें लगभग प्रॉफिट दे दिया, यानी लगभग ये हमारा टारगेट प्राइस हिट कर दिया है। और यहाँ पे एक और चीज़ है कि आपको कभी-कभी क्या हो सकता है, ये पैटर्न बहुत ज़्यादा लोग फॉलो करते हैं, तो क्या करेंगे, जो टारगेट प्राइस से कभी-कभी स्लाइटली नीचे ही प्राइस आपका रिवर्सल ले लेगा। इसलिए यहाँ पे आपको क्या करना, एक और चीज़ यूज़ करना, वो है आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस। ये सिर्फ इसी में नहीं, आपको हर एक जगह ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करने का हैबिट डालना, क्योंकि अगर प्राइस आपका रिवर्सल लिया तो भी आपको नुकसान नहीं होना चाहिए। और ये आपको कब करना, जैसे ही आपको 50 पॉइंट से ज़्यादा का प्रॉफिट मिल गया उसके बाद आपको एनी how loss नहीं होना चाहिए। इस तरह से आपको अपना एक स्ट्रेटजी तैयार करना है। तो यहाँ पे आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी इस्तेमाल कर सकते हो और यहाँ पे आपका टारगेट प्राइस आसानी से हिट कर दिया। यहाँ पे हम एक और एग्जांपल पे आते हैं, ये स्टॉक्स पे आते हैं। मैंने बताया था इसको आप NIFTY, बैंक NIFTY और किसी भी पार्टिकुलर स्टॉक्स में भी अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पे क्या कुछ हुआ है, यहाँ पे हम एशियन पेंट के डेली चार्ट में आ रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए ये आपका क्या हुआ, हायर हाई पैटर्न का यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है और यहाँ पे आपका लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है। इसके अपोजिट लोअर लो बन गया है हायर लो और हायर हाई बन गया लोअर हाई। बस हमें यही पैटर्न फाइंड करना और दूसरा क्या फाइंड करना है कि सबसे पहले प्राइस का वाइडनिंग होना चाहिए, यानी प्राइस आपका जो विथ है ये वो चौड़ा होना चाहिए और सेकेंड हाफ में विथ क्या होना चाहिए, आपका कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, यानी यहाँ पे विथ कम होना चाहिए। दो चीज़ बस फाइंड करना है कि फर्स्ट हाफ में आपका इस तरह का शेप बने और सेकेंड हाफ में इसके अपोजिट इस तरह का शेप बने। बस यही शेप आपको IDENTIFY करना। इसके बाद आपको देखना है कि ऊपर में हायर हाई और नीचे में लोअर लो होना चाहिए फर्स्ट हाफ में, सेकेंड हाफ में इसके अपोजिट हायर हाई की जगह पे लोअर हाई और लोअर लो की जगह पे हायर लो का फॉर्मेशन होना चाहिए। फिर यहाँ पे टारगेट प्राइस इसके हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट में जो भी डिफरेंस है वो हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा। यहाँ पे 200 पॉइंट का लगभग साढ़े आठ परसेंट का यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस बन रहा है। और यहाँ पे जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। और यहाँ पे लगभग हम एंट्री लेंगे छब्बीस सौ करीब, छब्बीस सौ करीब हम यहाँ, यहाँ पे एंट्री लेंगे और टारगेट प्राइस के लिए यहाँ पे वेट करेंगे 200 पॉइंट। यहाँ पे इसने टारगेट प्राइस को आसानी से हिट कर दिया और इनफैक्ट इससे और ऊपर भी गया, यानी यहाँ से भी लगभग आपका 200 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया। अगर बाई चांस आप इस पर्टिकुलर लेवल पे भी एंट्री करते हो, यानी इस कैंडल पे आपने IDENTIFY नहीं कर पाया, आप लेट हो गए, और यहाँ पे भी अगर आप एंट्री करते हो बाई चांस तो यहाँ से भी आपको 200 पॉइंट से ज़्यादा का प्रॉफिट मिला है, यानी यहाँ से भी आपको आसानी से प्रॉफिट मिल सकता है। तो ये स्ट्रेटजी काफ़ी पावरफुल है, इसलिए इसमें अगर आप थोड़ा सा लेट भी हो जाते हो तो ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। थोड़ा सा अगर आप लेट हो जाते हो तो टारगेट आप अपना हाफ कर दो, लेकिन उसके बाद भी आपको ये टारगेट को हिट करते हुए दिखेगा। और यहाँ पे एक चीज़ है कि आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करना जरूरी है। तो उम्मीद करते हैं कि ये सिंपल सा डायमंड पैटर्न स्ट्रेटजी आपको समझ में आ गया होगा। सो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। सो उम्मीद करते हैं कि आपको सिंपल सा जो पैटर्न के बेसिस पे स्ट्रेटजी है वो समझ में आ गया होगा डायमंड पैटर्न के बेसिस पे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, ताकि हम इस तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।